हेलो स्टूडेंट्स, देखिए ट्वेल्थ क्लास में एलिमेंट बुक में से 7.3 Exercise का आज हम सेवन्थ क्वेश्चन करने वाले हैं। ये प्रूव करने वाला क्वेश्चन है। That means कि हमें एक क्वेश्चन दे दिया गया है, साथ साथ हमें सॉल्यूशन भी दिया गया है। That means कि हमें वो मैच करवाना है। अब हम इसको जस्ट डेरिवेटिव करने की सिचुएशन तक, स्टेप तक नहीं छोड़ सकते, हमें एग्जैक्ट मैच करवाना पड़ेगा इनमें, है ना, किसी भी क्वेश्चन। चलिए जैसे सेवन्थ का फर्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। हमें क्या गिवन है, y is equal to, substitution की ही हेल्प लेने वाले हैं मोस्ट प्रोबेबली सभी क्वेश्चंस में। देखिए one plus x plus root one minus x whole divided by two, और फिर ये बोला गया है then so that एक पर्टिकुलर कंडीशन। तो यहाँ हमें नज़र आ रहा है कि डेरिवेटिव करना है, d y by d x दिखाना है हमें, है ना। सो देखिए जब भी वन प्लस एक्स और वन माइनस एक्स जैसी सिचुएशन आती है तो आपको बता रखा है इस Exercise के स्टार्टिंग से, या सब्सटीट्यूशन वाला क्वेश्चन जो फोर्थ या फिफ्थ स्टार्ट हुआ था वहाँ से आपको बताता आ रहा हूँ कि ऐसी सिचुएशंस में आप क्या सब्सटीट्यूट करोगे। कोस, है ना, टू थीटा हम इसलिए कर लेते हैं ताकि हमें फ्रैक्शन पे काम ना करना पड़े। तो यहाँ से जो थीटा की वैल्यू निकल के आएगी वो क्या निकल के आएगी, cos inverse x by a के इक्वल। तो चलिए इसको सब्सटीट्यूट करते हैं। तो y जो बनेगा वो कैसा बन जाएगा, देखिए root of one plus cos two theta plus root of one minus cos two theta whole divided by two चल ही रहा है। So sine inverse one plus cos क्या होता है, two cos square half angle, और यहाँ पर two sine square half angle, है ना, नीचे टू चल ही रहा है। साइन इनवर्स, अभी देखिए स्क्वायर रूट ओपन कर रहे हैं तो टू का तो रूट खुलेगा नहीं, लेकिन कोस का स्क्वायर था तो वो कोस बन जाएगा root two sine theta divided by two है ही। अब ये जो टू है वो इस रूट टू और दूसरे रूट टू दोनों को डिवाइड करेगा तो एक वन बाई रूट टू तो बचेगा कोस थीटा, यहाँ भी वन बाई रूट टू बचेगा साइन थीटा। अब देखिए अब आपको सोचना पड़ेगा भाई बाहर है साइन इनवर्स और अंदर कुछ ऐसी सिचुएशन अप्लाई करनी है कि अंदर साइन बन जाए। तो एक तरीका है, देखिए साइन का एक फॉर्मूला होता है साइन ए प्लस बी, क्या होता है ये, साइन ए कोस बी, बीच में प्लस है तो plus cos A sine B, है ना। That means कि भाई प्लस के लेफ्ट और राइट में साइन और कोस दोनों होते हैं। तो अब यहाँ देखिए इधर एक कोस पहले से ही है, तो यानी कि आपको इसको किस में बदलना है, साइन में बदलना है। तो आप इस वन बाई रूट टू को साइन में कैसे लिख सकते हो, पैंतालीस, साइन पैंतालीस के रूप में लिख सकते हो, है ना, बिल्कुल। Cos theta as it is रह गया। फिर प्लस के दूसरी तरफ हमने नोटिस किया सिर्फ साइन है, that means कि हमें इसको किस में बदलना पड़ेगा, कोस में बदलना पड़ेगा। तो इसको हम कोस पैंतालीस के रूप में लिख सकते हैं। तो आपने नोटिस किया भाई एंगल दो ही चल रहे हैं, एक तो है पैंतालीस और एक है थीटा, दोनों में ही। तो इनमें से किसी एक को ए एक को बी मान लो, क्या फ़र्क पड़ता है। तो हमने वही किया, तो ये क्या बन गया, साइन ए प्लस बी। देखो यहाँ से इस सिचुएशन पे आ गए, है ना। तो वो तो बस बना बताने के लिए ऐसी एडजस्टमेंट की थी। तो जो फॉर्मूला लगेगा वो फॉर्मूला बेसिकली इस स्टेप पर नहीं, यहाँ लगेगा नीचे, है ना। तो इसको इसके इधर ही ले आते हैं, जगह है तो कर ही देते हैं एडजस्ट, क्या प्रॉब्लम है। सो ये लग गया अपना फॉर्मूला। अब साइन इनवर्स और साइन तो हो गई कैंसिल, क्या बच गया, pi by four plus theta. अब थीटा किसके इक्वल आया हुआ है, देखो cos inverse x by a. अब उसकी जगह उसकी वैल्यू रख देते हैं cos inverse x by a. अब इस डेरिवेटिव करें तो d y by d x किसके इक्वल आ जाएगा, पाई बाई फोर का तो जीरो हो जाएगा, कोस इनवर्स का क्या होगा, minus one upon root one minus value का स्क्वायर। लेकिन इस वैल्यू का भी तो डेरिवेटिव करना है एक्स बाई ए का, तो इसका डेरिवेटिव करेंगे तो क्या होएगा, इसका डेरिवेटिव हो जाएगा वन बाई ए। लेकिन साथ साथ हमने ये किया कि भाई डिनोमिनेटर में ले लिया एलसीएम, एलसीएम क्या आ जाएगा ए स्क्वायर, क्योंकि जो स्क्वायर है वो दोनों का ही तो है, है ना। तो ये बन गया a square minus x square. अब यहाँ क्या कर देते हैं भाई, रूट ओपन कर देते हैं। तो नीचे तो स्क्वायर था ए का, रूट के साथ कैंसिल हो गया, क्या बच गया, सिर्फ ए। यहाँ भी वन बाई ए है, तो ये देखो दोनों ए कैंसिल, तो ये जो d y by d x आ रहा है वो किसके इक्वल आ रहा है, minus one by root a square minus x square. Check करें यही है जो हमें प्रूव करना है, नहीं भाई एक्स्ट्रा टू की कमी आ रही है, ये टू की कमी कहाँ से आ रही है ये चीज़ चेक करनी पड़ेगी। कोस टू थीटा ही रखा है, अच्छा एक सेकेंड, ये ए कहाँ से आया पहले तो इसको देखना पड़ेगा, एक्स बाई ए, अच्छा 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 देखिए यहाँ पर मिस्टेक हो गई। एक्चुअली मैंने यहाँ ए कंसीडर कर लिया था, वो ए इधर डिवाइड में दिखा दिया इस एक्स के नीचे, है ना। यहाँ पर एक्चुअली टू है, तो जहाँ जहाँ ए आया हुआ है वहाँ हमें टू करना पड़ेगा। तो मैं उसको कर देता हूँ फटाफट। ये देखिए टू है, एक सेकेंड, इस टू की वजह से तो फिर अब हम एक काम ये कर सकते हैं, बनाना कैसा है, अब हमें वन माइनस एक्स स्क्वायर बनाना है। नहीं भाई क्या मिस्टेक हो रही है इसको, तो एक सेकेंड यहाँ प्रॉपर वे में करते हैं। ओ shit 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 shit, देखिए मिस्टेक यहाँ हो रही है। पहले कोस इनवर्स शिफ्ट होगा, कोस इधर शिफ्ट होगा, कोस इनवर्स बना, यानी कि थीटा के साथ अभी टू था, है ना। अब ये टू शिफ्ट करना है तो टू बाहर आना था, है ना, डिवाइड में, तो one by two cos inverse x. तो इसको देखिए इस वाले हिस्से को दोबारा करते हैं, ठीक है। चलिए एटलीस्ट इन क्वेश्चंस में जहां हमें प्रूव करना होता है, क्योंकि आंसर साथ में होता है तो हमें साफ पता चलता है कि भाई मैच नहीं कर रहा, तो that means कि हम कुछ गलत कर रहे हैं। तो आपको ये भी पता चल ही गया कि हाँ भैया ऐसे सिचुएशन में अब क्या किया जा सकता है। देखिए ये तो डायरेक्ट ही बन गया, कोई दिक्कत ही नहीं थी, है ना। वन बाई टू तो कोफिशिएंट था, कोस इनवर्स का क्या हो गया, minus one by root one minus x square. देखिए अब एग्जैक्ट मैच कर गया वो, है ना, ये और ये दोनों ही सिचुएशंस में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं सेकंड, सेकंड पार्ट क्या है, y is equal to sine inverse one upon root one plus x square and plus tan inverse root one plus x square के बाद क्या है, माइनस वन अपॉन एक्स, ठीक है। अब हमें कुछ ऐसे ऐसी सिचुएशन प्रूव करनी है, बस इसमें रूट नहीं है ऊपर वाले की तरह, है ना, बीच में प्लस है। चलिए कोई नहीं, अब देखिए वन प्लस एक्स स्क्वायर इसमें भी है, वन प्लस एक्स स्क्वायर यहाँ भी है, तो दोनों ही सिचुएशन में वन प्लस एक्स स्क्वायर है। तो वन प्लस एक्स स्क्वायर से आपको क्या पहचान में आ रहा है कि क्या रखना चाहिए, टेंजेंट, है ना, टेंजेंट थीटा। तो यहाँ से थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, tan inverse x. Okay, so जो y है वो y किस में बदल गया, देखते हैं भाई, ये बदल गया one upon root one plus tan square theta and tan inverse root one plus tan square theta minus one divided by tangent theta, right. अब One upon one plus tan square क्या होता है भाई, सीकेंट स्क्वायर, और स्क्वायर का रूट भी है तो क्या बदल गया, सिर्फ सीकेंट थीटा में बदल गया, है ना, प्लस टेंजेंट इनवर्स। अब देखिए ये भी किसमें बदल जाएगा, सीकेंट में बदल जाएगा, secant minus one divided by क्या है, टेंजेंट चल रहा है अभी। <clears throat> अब हम इधर तो डायरेक्टली क्या लिख सकते हैं भाई, इसको कोस लिख सकते हैं, that means कि हमने साइन कोस में बदल दिया, कोस थीटा बन गया। इधर हमें क्या करना पड़ेगा, इधर हमें एलसीएम मतलब साइन कोस में बदल के फिर एलसीएम वाली सिचुएशन करनी पड़ेगी। टेंजेंट और सीकेंट को हमने किसमें बदल दिया, साइन और कोस के फॉर्म में बदल दिया है। यहाँ तो देखिए कोस थीटा को अब हमें साइन में बदलना है, तो क्या कर सकते हैं, है ना, 90 माइनस थीटा की हेल्प ले सकते हैं। अब टेंजेंट इनवर्स, यहाँ हमने ये किया, अभी न्यूमरेटर में तो ले लिया एलसीएम, एलसीएम लिया तो क्या आ गया, कोस थीटा, क्या बन गया, वन माइनस कोस थीटा। और डिनोमिनेटर में हमारे पास साइन अपॉन कोस चल ही रहा है। अब देखिए कोस से कोस कैंसिल, जो बचा उसको लिखते हैं, देखते हैं क्या सिचुएशन बनती है। अब देखिए इधर तो साइन इनवर्स और साइन आपस में हो जाएंगे कैंसिल, क्या बच गया, pi by two minus theta. इधर थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं, पहले मैं जो बच गया वो लिख देता हूँ, फिर करते हैं इसको सिंप्लीफाई। अब देखिए वन माइनस कोस को हम क्या लिख सकते हैं, वन माइनस कोस को लिखा जा सकता है टू साइन स्क्वेयर एंगल का हाफ, है ना। तो ऑब्वियस सी बात है, अब नीचे थीटा है और ऊपर यहाँ थीटा बाई टू है, तो एंगल मैच करवाने के लिए इधर भी हमें डबल एंगल फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। तो two sine half angle multiply cos half angle, two से टू कैंसिल, एक साइन से एक साइन कैंसिल, यहाँ क्या बच गया, एक साइन अपॉन कोस बच गया। और साइन अपॉन कोस किसके इक्वल होता है, साइन अपॉन कोस होता है भाई यस टेंजेंट के, है ना, टेंजेंट थीटा बाय टू के। अब देखो टेन इनवर्स और टेंजेंट आपस में कैंसिल, क्या बच गया, सिर्फ थीटा बाय टू, जबकि यहाँ एक थीटा है और यहाँ थीटा का हाफ है, अपोजिट साइन है, यानी कि क्या होंगे, सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे, क्या बच गया, हाफ थीटा बच गया। एक थीटा में से हाफ थीटा गया तो हाफ ही थीटा बचेगा। अब थीटा की जगह थीटा की वैल्यू रख लें, टेन इनवर्स एक्स थी, ये देखो, है ना, तो वो हम यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर लेते हैं। तो y किसके इक्वल आ गया, one by two minus one by two tan inverse x. अब हम कर देते हैं डेरिवेटिव, तो देखो पाई बाई टू का तो जीरो हो गया, minus one by two as it is, tan inverse का क्या हो जाएगा, one upon one plus value का स्क्वायर। और I think यही हमें प्रूव करना था, ये देखो, है ना, ये देखो दोनों मैच कर रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं लास्ट पार्ट इस क्वेश्चन का, थर्ड पार्ट। सब्सटीट्यूशन काफ़ी हेल्प करता है हमारी। X by two root a square minus x square plus a square by two sine inverse x by a. Okay, so अब हमें जो प्रूव करना है उसमें जस्ट एक रूट है, a square minus x square है। चलिए देखते हैं। देखिए दो पहचान है, एक तो साइन इनवर्स, यहाँ अकेला एक्स है तो ऑब्वियस बात है हम साइन रखने की कोशिश करेंगे ताकि आपस में कैंसिल हो जाएं, लेकिन अकेला साइन रखेंगे यहाँ पर तो नीचे वाला ए दिक्कत देगा। That means कि हमें एक्स की जगह क्या रखना चाहिए, ए साइन थीटा रखना चाहिए, ताकि इस ए से ए कैंसिल हो जाए, अकेला क्या बचे, साइन थीटा। और ये हमारी यहाँ भी हेल्प करेगा। देखो एक्स स्क्वायर एक्स की जगह रखोगे तो a square x sine square बनेगा, है ना। तो देखते हैं क्या सिचुएशन बनती है। सो ये बन गया ए साइन थीटा, इस एक्स की जगह रख रहे हैं, divided by two root a square minus a square sine theta, right, plus a square by two as it is. Next sine inverse a sine theta divided by a, है ना। यहाँ से थीटा की वैल्यू निकाल लेते हैं। पहले देखिए ए इधर आके डिवाइड करेगा तो ये बन जाएगा एक्स बाय ए, इस बार सही करेंगे, है ना। फिर साइन शिफ्ट होगा तो साइन इनवर्स, तो थीटा की वैल्यू ये आ गई, जब जरूरत पड़ेगी जब लिख लेंगे। So a sine theta divided by two. अब ये देखिए इन दोनों में ए स्क्वायर है, कॉमन ले सकते हैं, तो कॉमन लेंगे तो ए स्क्वायर ही कॉमन आएगा, लेकिन इस पूरे का क्या है, रूट है। तो जब ए स्क्वायर इस रूट से बाहर आएगा तो अपने हिस्से का तो रूट कैंसिल ही कर सकता है, यानी कि अंदर क्या बचा, सिर्फ अंदर हमारे पास one minus sine square theta बचा। मैं ऊपर साइन स्क्वायर लिखना भूल गया। तो a square by two sine inverse, यहाँ देखो ए से ए कैंसिल, क्या बच गया, सिर्फ साइन थीटा। नेक्स्ट स्टेप में ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे, है ना। अभी देखिए a into a, a square, नीचे टू चल ही रहा है, एक साइन थीटा है, और one minus sine square cos square, square का रूट कैंसिल कर देगा स्क्वायर को, सिर्फ कोस थीटा बचा, और यहाँ भी ए स्क्वायर बाई टू और सिर्फ थीटा बच गया, है ना। तो अब ऐसा करते हैं, इन साइन और कोस ये जो कोई Multiple में है इसको हम ले आते हैं सिंगल में, सिंगल Trigonometry में। कैसे, इसको दो से मल्टीप्लाई डिवाइड कर देते हैं। देखिए Two sine theta cos theta किसका इक्वल होता है, ये तो टू इंटू टू फोर बन जाएंगे, है ना। Two sine theta cos theta किसके इक्वल होता है, साइन टू थीटा के इक्वल होता है। एक सेकेंड, वैसे हमें रखना क्या है, ये रखना है, है ना। चलिए, और प्रूव करना था root of a square minus x square वाली सिचुएशन को। ओके, देखते हैं इससे बात बन जाती है तो। यहाँ फिर हमारे पास एक्चुअली थोड़ी लंबी सिचुएशन बन गई, अब अकेला थीटा नहीं बच रहा है इसकी तरह, है ना, जो हम इसमें वैल्यू रखें और हमारा काम जो है वो हो जाए। चलिए कोई बात नहीं, a square by two theta. अब एक काम कर सकते हैं, या तो हम फर्स्ट Exercise में Chain rule की हेल्प ले सकते हैं, फर्स्ट Exercise में Chain rule हमने किया था, है ना, उसके अकॉर्डिंगली, या ऐसा करते हैं with respect to x derivative कर ही देते हैं। चलिए देखते हैं एक बार। तो देखिए ऐसा ही ट्राई करते हैं, फ़िलहाल जो है उसको with respect to x derivative ही कर देते हैं, ठीक है। एक नई सिचुएशन बन रही है, ऐसा लग रहा है कि भाई ये Trigonometry से थोड़ा सा मुश्किल बन रहा है। अब ऐसा फील हो रहा है कि इसको तो डायरेक्ट ही डेरिवेटिव कर देते हैं, Multiple लो या जैसे भी कंडीशन बनती है, तो I think उससे भी बन जाता है। तो आप उससे ट्राई कर भी करके देखें, I think हो जाना चाहिए। चलिए अब इससे यहाँ तक हम कर चुके हैं तो इसी से करके दिखाता हूँ, हम कुछ ना कुछ तो कंडीशन लगाएंगे ही लगाएंगे। तो देखिए ए स्क्वायर बाई फोर तो क्या हुआ, कोफिशिएंट है, साइन अब क्योंकि थीटा के रिस्पेक्ट में, अब थीटा खुद एक्स से बना हुआ है, ये देखो थीटा एक्स वेरिएबल से बना हुआ है, तो अब इसको कोफिशिएंट या कुछ और नहीं मान सकते, ये एक इंपॉर्टेंट वेरिएबल बन गया यहाँ पर। तो देखिए साइन का क्या हो जाएगा, कोस टू थीटा सेम, फिर इस टू थीटा का डेरिवेटिव, टू तो, टू तो कोफिशिएंट है, थीटा का क्या हो जाएगा, d theta by d x, क्योंकि हम with respect to x derivative कर रहे हैं, राइट। ऐसे ही ए स्क्वायर बाय टू और थीटा का क्या हो जाएगा, d theta by d x. तो ऐसा करते हैं d theta by d x दोनों में है तो वो हम कॉमन ले लेते हैं, राइट। यहाँ से ए टू और फोर आपस में कैंसिल हो जाएंगे, तो a square by two cos two theta and plus a square by two, अरे देखिए ए स्क्वायर बाई टू ये भी दोनों में है, चलिए कोई बात नहीं, d theta by d x. अब इधर तो ले लेते हैं a square by two common, क्या बच गया अपने पास, cos two theta plus one, है ना। और यहाँ ऐसा करते हैं, अब देखिए थीटा की जगह थीटा की वैल्यू रख देते हैं, जो कि क्या थी, sine inverse x by a के इक्वल थी, है ना। ये देखिए थीटा की वैल्यू साइन इनवर्स एक्स के इक्वल, ए एक्स बाई ए के इक्वल, और एक्स किसके इक्वल रखा हुआ है, ए साइन थीटा। तो हम ये दोनों ही रिप्लेस करने वाले हैं। चलिए <clears throat> तो देखिए one plus cos two theta, इसको हम ऐसा लिख सकते हैं टू कोस स्क्वेयर थीटा, है ना, आइडेंटिटी तो लगी गई। और sine inverse x by a का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, one upon root one minus value का स्क्वायर, और फिर इस वैल्यू का डेरिवेटिव, तो एक्स बाई ए का डेरिवेटिव कितना हो जाएगा, वन बाई ए, है ना। अब एक चीज़ आप नोटिस करो यहाँ से, तो चलो इसको काट देते हैं भाई, कोस के साथ थीटा बचा हुआ है, जबकि हमें तो साइन के साथ थीटा की वैल्यू पता है क्या, एक्स बाई ए, क्योंकि ए इधर इसके नीचे आ जाएगा ना डिवाइड में, तो थी-, साइन थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक्स बाई ए। तो हम इस कोस को ऐसा करते हैं, साइन में बदल लेते हैं, इसको ऐसा लिख सकते हैं one minus sine square theta, right. और यहाँ ले लेते हैं LCM a square minus x square, ये ए लास्ट क्वेश्चन की तरह आपस में कट जाएगा ये दोनों, एक बार रूट ओपन कर देते हैं। तो अब ये देखिए साइन थीटा की वैल्यू ऊपर से हम क्या लिख सकते हैं, एक्स बाय ए, है ना, पूरे का स्क्वायर है, पूरे का स्क्वायर का मतलब है एक्स का भी और ए का भी, दोनों का स्क्वायर कर दिया। एलसीएम यहाँ भी हम ले लेंगे। ओके, सो अब हमने रूट ओपन किया तो a square minus x square, और नीचे क्या बचा सिर्फ ए, और इधर भी ए, ए से ये ए कैंसिल, ठीक है। अब इस ब्रैकेट के अंदर एलसीएम लें तो ए स्क्वायर थोड़ा नीचे कर लेते हैं, जगह कम है, इधर कर लेते हैं। देखिए ए स्क्वायर, यहाँ हमने एलसीएम लिया तो ए स्क्वायर क्या बन गया, a square minus x square, और इधर बच क्या गया, रूट के अंदर a square minus x square, और यहाँ ऊपर देखो यहाँ कितनी है, इसकी पावर वन है, ये दोनों तो कैंसिल। तो देखिए बेस सेम है ना, और पावर क्या हो जाएंगी अब सब्ट्रैक्ट होंगी, तो सब्ट्रैक्ट होने के बाद क्या बचेगा, a square minus x square की हाफ पावर बचेगी, और हाफ पावर को हम क्या लिख सकते हैं, रूट। और ये देखिए ये किसके इक्वल चलता जा रहा है, d y by d x के इक्वल चलता जा रहा है, ठीक है। तो कई बार जो Trigonometry है वो हमारी हेल्प करने की बजाय हमारा काम भी बढ़ा देती है, लेकिन मैक्सिमम टाइम जो है हमारी हेल्प ही करती है वो। सो, अब ये पूरा क्वेश्चन करने के बाद ऐसा लग रहा है कि आई थिंक इसको हम डायरेक्ट वे में करते तो मेरे ख्याल से छोटा पड़ता है ना, पर कोई बात नहीं, हमें अलग-अलग चीज़ें जो हैं वो ट्राई करनी चाहिए। सो आई होप आपको ये वाला तरीका भी समझ आया होगा। So please click the like button and share the video with your classmate, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो please subscribe the channel. Thank you.